भारत खान पान का भंडार है यहां हर रसोई में पारमपरिट एवं आधुनिक रूप से खाना बनाया जाता है इस भंडार को खोजने के लिए स्वाद एक अनोखा जरिया है यह चैनल भोजन प्रिय के लिए एक मात्र खोज है स्वाद का यह प्रियत आपको इडली के विभिन प्रकार के रुची से वाकिफ कराना है यह चैनल वैसे ही कुछ व्यंजनों को आपके सामने प्रस्तुत करता है आज आपको इडली 65 बनाना सिखाएंगे तो चलिए देखते हैं इसे बनाने की विधी आवश्यक सामाग्री इसे पहले इडली ले और काट ले अब एक बरतन में मेहदा, चावल का आटा और पानी डालके मिला ले अब इसमें इडली के टुकडे डाले और अच्छे से मिला ले अब कड़ाई में तेल गरम करे और उसमें इडली के टुकडे को डालके डीप फ्राई करे ब्राउन होने पर इसे एक प्लेट में निकाल ले और एक कड़ाई में तेल गरम करके उसमें लहसन, अद्रक, हरी मिर्च डालके भून ले अब इसमें कड़ी पत्ता डालके भूने और दही, लाल मिर्च, गरम मसाला, काली मिर्च पाउडर डालके मिलाएं और नमक, थोड़ा पानी डालें और उबलने दें अब उसमें डीप फ्राई किया इडली डालें और कुछ देर पकने दें बाद में एक प्लेट में निकाल ले प्याज और निम्बू के साथ इसे गार्निश करें और सर्फ करें हो गया इडली 65 तैयार यह रेसिपी आपको जरूर पसंद आईगी तो आप भी इसे जरूर ट्राई करें और ऐसे ही कुछ और इंट्रेस्टिंग रेसिपीस के लिए हमारे चानल स्वाद को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें करें और स्वाद करें करें ट्राइब करें झाल